फरुखबाद जिले में कल कानपूर से आई एंटी करिप्शन टीम ने एक लेकपाल को 10,000 रुपे रिस्वत लेते रंगे हाथों गिरफतार किया है यहां शुकरवार दिर रात तक थाने में मुगदमा लिखने की तैयारी चलती रही लेकपाल हरदोई का मूल निवासी बताया गया है मिली जानकारी के मुताविक कायम गंज तहसील के गाउं कुरार निवासी नेत्रपाल यादो एक साल से चक्रोट की पैमाईश करानी के लिए तहसील के अधिकारियों के चक्कर लगा रहे थे पीडित के अनुसार उसने 8 अक्टूबर को डियम के दर्बार में भी गोहर लगाई थी छेत्री लेकपाल नरेश कुमार ने संपर किया तो उसने रिस्वत में 20 हजार रुपे मांगे स्री नेत्रपाल जो मेरापुर ठानाच्छत के रहने वाले हैं चैकर रोड के परमार्ष के लिए नेत्रपाल से संपर किए निरस्पीर नेज़क पलड्वार चैकरोड के परमारेश के एटो बेढ़िश जार लुपे है की डिमानकी गेडिय इसवत की रुप में इस संबन में सिन्रपाल तवरा चांपूर में लेकपाल से परेशान नेत्रपाल ने 30 ओक्टूबर को कानपुर के एंटी करेफशन थाने के परभारी चंद्रभान सिंग से संपर किया टीम के सूत्र बताते हैं कि शुकरवार दुपहर में टीम के अधिकारी नेत्रपाल से मिले टीम ने लेकपाल से मॉबाइल पर बात कराई तो अपने पास से 10,000 रुपे दिये लेकपाल ने नेत्रपाल को काइम गंज कस्बे की रोडवेज बसड़ा इस्थित एक धाबा पर बुलाया टीम के अधिकारीों ने पहले ही वहाँ जाल भिछा लिया था लेकपाल ने नेत्रपाल से 10,000 रुपे लेकर बैग में रख ले और जल्द ही नाप जोख करने का भरोसा दिया जैसे ही लेकपाल ने बैग में रुपे रखे कि एंटी करप्शन टीम के अधिकारीों ने उसे रंगे हाथों दबोच कर रुपे भी बरामत कर ले इसके बाद अधिकारी लेकपाल को लेकर शहर के कादरी गेट थाने पहुचे जहां दो कारों में सवार करीम 13 अधिकारी कर्मचारी कड़ी सुरक्षा में लेकपाल को दफ्तर तक ले गए ये लेकपाल फतेगर कोतवाली के प्रीतम नगला में मकान बना कर रहता है और लेकपाल हरधोई के थाना मल्लावा के गाओं पुर्वामा निवासी बताया जाता है देर रात तक अधिकारी मुकदमा दर्ज करानी के लिए लिखा पढ़ी करते रहे थाना इंस्पेक्टर विनोद सुकला ने बताया कि एंटी करप्षन के अधिकारी लेकपाल को गिरफतार कर लाए हैं वे लिखा पढ़ी कर रहे हैं, तहरीर मिलते ही मुकदमा दर्च कर लिया जाएगा, फिलहाल इस प्रकरण के बाद पूरे जिले में हडकम के स्थिती है और चांच चारी है